नमस्कार, आपके तारे में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं प्रवीण मिश्र। 5 नवंबर का दिन आपका कैसा बीतेगा, गोवर्धन पूजा का क्या महत्व है, कैसे करें गोवर्धन पूजा, शुभ मुहूर्त क्या है, ये सब आपको इस कार्यक्रम में बताएंगे। सबसे पहले बात करते हैं पंचांग की। 5 नवंबर 2021 दिन शुक्रवार, कार्तिक मास चल रहा है, शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि है, विशाखा नक्षत्र है, चंद्रमा तुला राशि में रहेंगे रात को नौ बजकर चार मिनट तक, फिर वृश्चिक राशि में प्रवेश कर जाएंगे। भगवान सूर्य तुला राशि में विराजमान है। विजय मुहूर्त का समय है एक बजकर चौवन मिनट से दो बजकर अड़तीस मिनट तक। विजय मुहूर्त में आप महत्वपूर्ण काम, शुभ काम कर सकते हैं। राहु काल का समय है सुबह दस बजकर बयालीस मिनट से बारह बजकर चार मिनट तक। इसमें कोई भी महत्वपूर्ण काम करने से आपको बचना होगा। राहु काल में शुभ काम करना उचित नहीं माना जाता है, इसलिए राहु काल में कोई भी अच्छा काम, शुभ काम करना वर्जित है। अगर आपको कोई महत्वपूर्ण काम करना है तो आप विजय मुहूर्त में कर लीजिएगा, जिसका समय है एक बजकर चौवन मिनट से दो बजकर अड़तीस मिनट तक। दिशाशूल, पश्चिम दिशा की यात्रा ना करें। पश्चिम दिशा की अगर आप डे टू डे वर्क के लिए जाते हैं तो जा सकते हैं, लेकिन अगर लंबी दूरी की यात्रा पर जाना है तो पश्चिम दिशा की ओर यात्रा आज ना करें। चलिए शुरू करते हैं rashifal का सिलसिला, फिर आपको बताएंगे गोवर्धन पूजा के महत्व के बारे में। सबसे पहले बात कर लेते हैं मेष राशि की। मेष राशि वालों का उत्साह बढ़ेगा, भाग्य काम में आपके साथ देंगे। अपने बुद्धि बल से समस्या का समाधान करने की कोशिश करिए आप अपना दिमाग लगा करके, तो आपको सफलता मिलेगी। यदि प्रॉपर्टी से संबंधित कोई विवाद चल रहा है तो उसका निपटारा हो सकता है। मिलजुल करके बात करेंगे तो हल निकल सकता है। अपना स्वभाव बहुत नरम और बहुत गर्म ना रखें। दोनों स्थितियां ठीक नहीं है, तो बहुत न तो बहुत मीठा बनना है और ना ही बहुत कड़वा बनना है, यानी बीच की मध्य की स्थिति आपके लिए ठीक रहेगी। ससुराल वालों के साथ मिलकर के कोई भी बिजनेस करने का प्लान ना बनाएं, खुद अपना बिजनेस शुरू करें, खुद अपना काम शुरू करने की योजना बनाएं तो उससे ज़्यादा लाभ रहेगा। रिश्तेदारों के साथ काम करेंगे तो अलग तरह की परेशानी खड़ी हो सकती है। मेष राशि वालों के लिए शुभ रंग क्या है? आपके लिए शुभ रंग है हल्का लाल। तो हल्के लाल रंग की ड्रेस पहनेंगे तो आज आपका लक और बढ़ेगा, काम में सफलता मिलेगी। उपाय क्या करें? आज दुर्गा चालीसा का पाठ अवश्य करिएगा, इससे आपको बहुत लाभ होगा, समस्याओं से जूझने की शक्ति आपको प्राप्त होगी और काम भी सफल होंगे।
वृष राशि, मेहनत का फल मिलेगा, प्रतियोगिता में सफलता मिलेगी। कोई भरोसे वाला व्यक्ति अचानक धोखा दे सकता है, इसलिए बहुत सावधान रहना होगा। लंबी दूरी की यात्रा से आपको लाभ हो सकता है। व्यर्थ के विवाद से दूर रहें तो अच्छा रहेगा। आवेश में आकर अपना हक ना छोड़ें। शांत मन से सोचकर फैसला करेंगे तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट प्राप्त होंगे। शुभ रंग है आपके लिए सफ़ेद, तो सफ़ेद रंग के कपड़े पहनकर काम पर जाएंगे या आज धारण करके रखेंगे तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। आपका लक और बढ़ेगा, काम में सफलता की प्राप्ति होगी। उपाय क्या करें? भगवान गणेश के मंदिर में घी का दीपक जलाएं तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। भगवान कृष्ण के मंदिर में जलाना है, ध्यान रखिएगा, भगवान कृष्ण के मंदिर में घी का दीपक जलाना है। इससे भगवान कृष्ण का आशीर्वाद मिलेगा, आपके जीवन में शुभता बढ़ेगी और उन्नति के अवसर प्राप्त होंगे। मिथुन राशि, शुभ कार्यों में मन लगेगा, काम में आ रही बाधाएं समाप्त होंगी। खर्च थोड़ा सा ज़्यादा रहेंगे तो अपने बजट का ध्यान रखिएगा, सोच समझ करके धन व्यय करना है। और हाँ, सगे संबंधियों से मन मुटाव समाप्त होंगे, यानी प्रेम और बढ़ेगा। यदि आप मकान या मशीनरी से जुड़े हुए कार्य कर रहे हैं तो थोड़ा सा सावधान रहिएगा, हानि हो सकती है। जल्दबाजी में कोई फैसला ना करें। भाई या बहन से बेवजह बहस ना करें अपने घर में, नहीं तो टेंशन बढ़ सकती है। शुभ रंग है आपके लिए हल्का पीला, हल्के पीले रंग की ड्रेस पहनेंगे आज तो आपका लक और बढ़ेगा। उपाय क्या करें? एक माला गायत्री मंत्र का जाप करें तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। माँ गायत्री के आशीर्वाद से आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। कर्क राशि, दौड़ भाग करने से धन लाभ होगा, सुख के साधन बढ़ेंगे। तो खूब मेहनत करनी है, दौड़ भाग का मतलब खूब मेहनत करनी है। पूजा पाठ या दान करने का मौका आपको मिलेगा, आपका मान सम्मान और बढ़ेगा। पढ़ाई लिखाई के कार्य से जुड़े लोगों को विशेष रूप से फायदा मिलेगा। कोई बड़ा कार्य बिना एग्रीमेंट के शुरू ना करें, यानी पहले पूरी लिखा पढ़त एग्रीमेंट कर लें फिर शुरू करिएगा तो अच्छा रहेगा। किसी काम को लेकर किसी से ज़्यादा उम्मीद लगाकर ना बैठे रहें, खुद समय निकाल कर कार्य करेंगे तो बहुत अच्छा होगा। शुभ रंग है आपके लिए हल्का नीला। और उपाय क्या करना है? भगवान शिव को जल अर्पित करें, स्नान ध्यान करके आपके घर के पास जो शिव मंदिर हो वहां जाइएगा, भोलेनाथ को जल अर्पित करिएगा, प्रणाम करिएगा, उनके आशीर्वाद से सब कुछ शुभ शुभ होगा।
सिंह राशि, लोगों से संपर्क बढ़ेगा, अधिकारी आपके व्यवहार से खुश होंगे, आपकी योजनाएं सफल होंगी, खोया हुआ विश्वास आपको प्राप्त होगा। आज अपनी वाणी पर विशेष नियंत्रण रखें तो आपके लिए अच्छा रहेगा। विरोधी मौके का फायदा उठाने की कोशिश करेंगे, इसलिए थोड़ा सा सावधान रहना होगा। और हाँ, अपनी क्षमता से बढ़कर किसी कार्य को करने का निर्णय ना लें। व्यर्थ के विवाद में ना फंसें। लड़ाई झगड़े में फंसने से आपकी टेंशन और बढ़ सकती है। शुभ रंग है आपके लिए पीला, तो पीले रंग की ड्रेस आज पहनेंगे तो आपका लक और बढ़ेगा। उपाय क्या करें, हनुमान चालीसा का पाठ करें तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा। हनुमान जी के आशीर्वाद से आपके जीवन में शुभता बढ़ेगी। कन्या राशि, कन्या राशि वालों को धन की प्राप्ति होगी, सुख के साधन बढ़ेंगे, जीवन साथी की ओर से आपको खुशी मिलेगी। विरोधी आपकी प्रगति में रुकावटें लाने का प्रयास करेंगे, इसलिए थोड़ा सा सावधान रहिएगा। अपने से उम्र में छोटे लोगों के साथ बहस ना करें, नहीं तो अपमान हो सकता है। अपना व्यवहार नम्र रखें, कठोर भाषा का प्रयोग ना करें, नहीं तो उससे आपको ही नुकसान होगा। शुभ रंग है आपके लिए हल्का हरा, तो हल्का हरा रंग शुभ है, इसलिए इस रंग की अगर ड्रेस हो तो आप उस रंग की ड्रेस पहनकर आप, आप काम पर जा सकते हैं, या हरे रंग की, हल्के हरे रंग की रुमाल अपने जेब में रखकर काम पर जाएंगे, उससे भी आपका लक बढ़ेगा। उपाय क्या करें, भगवान गणेश जी की आरती करके दिन शुरू करें, बहुत लाभ होगा। मिथुन राशि, मिथुन, तुला राशि, तुला राशि वालों को परिवार से सहयोग मिलेगा, सरकार से संबंधित कार्यों से लाभ होगा। नशा करने वाले लोगों की संगति से दूर रहें, नहीं तो किसी परेशानी में फंस सकते हैं। ननिहाल पक्ष के लोगों के साथ बहस ना करें, गर्म स्वभाव का प्रदर्शन ना करें, यानी क्रोध ना दिखाएं तो अच्छा रहेगा आपके लिए। शुभ रंग है आपके लिए क्रीम, तो क्रीम कलर की ड्रेस पहनकर काम पर जाएंगे तो आपका लक और बढ़ेगा। उपाय क्या करें, भगवान कृष्ण की आरती करके दिन की शुरुआत करिए तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा, कार्यों में सफलता की प्राप्ति होगी। वृश्चिक राशि, वृश्चिक राशि वालों को भाग्य का साथ मिलेगा, अपने क्षेत्र में आप मान यश प्राप्त करेंगे, नए कार्यों में दिलचस्पी बढ़ेगी। निवेश के मामले में थोड़ा सा सावधानी बरतें, लोगों से आपका संपर्क बढ़ेगा। शुभ समाचार मिलने से चिंता दूर होगी। संतान को लेकर टेंशन ना लें, हर समय अपनी उनकी कमियां ना निकालें, यानी बच्चों को ध्यान दीजिए, बच्चों का ध्यान रखिए और उनकी कमियां ना निकालिए, उनको समझाइए कि ये बेटा ठीक नहीं है और ठीक नहीं है, लेकिन ऐसे प्रेजेंट मत करिए कि आप उनकी वीकनेस निकाल रहे हैं, उनको नीचा दिखाने की कोशिश ना करें, तभी बच्चे आपकी बात मानेंगे। शुभ रंग है आपके लिए मरून। उपाय, हनुमान चालीसा का पाठ करें तो आपके लिए बहुत शुभ होगा। धनु राशि, धार्मिक कार्यों में रुचि बढ़ेगी, उन्नति में आ रही रुकावटें खत्म होंगी, सुख सुविधाओं में खर्च बढ़ेगा, धन संबंधी लेन देन में सावधानी बरतें, परिवार की समस्याओं का समाधान होगा, खुशी आपकी ओर बढ़ेगी। किसी दूसरे के भरोसे अपना काम ना छोड़ें, नहीं तो काम अधूरा रह सकता है। छोटी-छोटी बातों को लेकर परिवार वालों से झगड़ा ना करें, थोड़ा सा अपने आप को उदार बनाइए, कुछ चीज़ों को इग्नोर कर देना अच्छा होता है। शुभ रंग है आपके लिए पीला। उपाय क्या करें, भगवान विष्णु की आरती करके दिन शुरुआत करें तो आपके लिए बहुत शुभ होगा। मकर राशि, मन खुश रहेगा, अचानक लाभ के योग बनेंगे। लोगों से बातचीत करते समय संयम रखें, उतावलापन आपके काम बिगाड़ सकता है। अपने परिवार वालों से कोई बात ना छुपाएं। अपने बजट को ध्यान में रखकर पैसा खर्च करें तो आपके लिए अच्छा होगा, नहीं तो धन संबंधी समस्या हो सकती है। कारोबार में हानि हो सकती है, इसलिए अलर्ट रहिएगा। जल्दबाजी में कोई भी फैसला ना करें। शुभ रंग है आपके लिए सफ़ेद। सफ़ेद रंग के कपड़े आज पहनेंगे तो आपका लक और बढ़ेगा। उपाय क्या करें, भगवान कृष्ण की आरती करें तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा, उनकी कृपा से काम बनेंगे। कुंभ राशि, आपके लिए उन्नति के रास्ते बनेंगे, धन लाभ के योग आपके लिए बन रहे हैं, मित्रों से सहयोग मिलेगा, मान यश आपका बढ़ेगा। अपने से छोटे उम्र के लोगों को खुश रखने का प्रयास करें। धन लाभ के लिए गलत लोगों की संगति ना करें, नहीं तो धन लाभ कम होगा, नुकसान ज़्यादा होगा। शुभ रंग है आपके लिए क्रीम, तो क्रीम कलर के कपड़े पहनेंगे तो आज आपका लक और बढ़ेगा। उपाय क्या करें, माँ दुर्गा की आरती करके दिन शुरू करें तो आपके लिए बहुत शुभ होगा। मीन राशि, धन लाभ होगा, कार्यों में सफलता मिलेगी। आज आप अहम फैसले कर सकते हैं। सुख के साधनों पर खर्च होगा, खर्च बढ़ेगा आपका। परिवार की उलझनों को लेकर के बहुत ज़्यादा चिंता न करें, अपना मन अपने काम में लगाएं। प्रेम संबंधों को लेकर ज़्यादा उतावलापन ना दिखाएं। शुभ रंग है आपके लिए हल्का पीला और उपाय भगवान कृष्ण का पूजन करें तो आपके लिए बहुत शुभ रहेगा।
आज हम बात करेंगे गोवर्धन पूजा का क्या महत्व है। देखिए, 5 नवंबर शुक्रवार है, आज गोवर्धन पूजा का पर्व है। कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की प्रतिपदा तिथि को गोवर्धन पूजा का पर्व हर साल मनाया जाता है, यानी दीपावली के अगले दिन गोवर्धन पूजा की जाती है। कुछ इलाकों में इसे अन्नकूट के नाम से भी जाना जाता है। गोवर्धन पूजा में गोधन यानी गायों की भी पूजा की जाती है। शास्त्रों में बताया गया है कि गाय उसी प्रकार पवित्र होती है जैसे नदियों में गंगा पवित्र होती है। गाय को देवी लक्ष्मी का स्वरूप भी कहा गया है। देवी लक्ष्मी जिस प्रकार सुख समृद्धि प्रदान करती हैं, उसी प्रकार गौ माता भी अपने दूध से हमें स्वास्थ्य, स्वास्थ्य रूपी धन प्रदान करती हैं। तो जो गाय का दूध पीते हैं वो ज़्यादा स्वस्थ रहते हैं। गोवर्धन पूजा के पीछे कथा क्या है, क्या है कहानी, ये आपको बताते हैं। एक बार गांव वालों को इंद्र देवता की पूजा करते हुए भगवान कृष्ण ने देखा। जब भगवान कृष्ण वृंदावन में थे तो उन्होंने देखा कि गांव वाले जो है उनकी पूजा कर रहे हैं इंद्र देवता की। तो श्री कृष्ण ने देखा कि ये इंद्र देवता की पूजा कर रहे हैं, तो इसका कारण पूछा अपने गांव वालों से। तो गांव वालों ने बताया कि ये इंद्रदेव वर्षा करते हैं जिससे हम हमें जो है अनाज पैदा करने में मदद मिलती है और उसी से हमारा भरण पोषण होता है। गांव वालों को ऐसा कहते देख श्री कृष्ण बोले कि इंद्र देवता से ज़्यादा शक्तिशाली तो हमारा ये गोवर्धन पर्वत है, जिसके कारण वर्षा होती है और हमें गोवर्धन पर्वत की पूजा करनी चाहिए। वहाँ हमारी गायें भी जा कर के चरती हैं और गायें दूध देती हैं, उससे भी हमारा भरण पोषण होता है। श्री कृष्ण की बात को सुन करके गांव वाले जो है बहुत प्रभावित हुए और उन्होंने गोवर्धन पर्वत की पूजा शुरू कर दी, पूजा करने लगे। गांव वालों को गोवर्धन पर्वत की पूजा करते देख इंद्रदेव बड़े नाराज हुए। उन्होंने मूसलाधार बारिश शुरू कर दी। इंद्रदेव के प्रकोप से डरकर सभी लोग भगवान कृष्ण की शरण में आए और श्री कृष्ण ने देखा कि भाई इंद्र अपना प्रकोप दिखा रहे हैं, तो उन्होंने गोवर्धन पर्वत को अपने हथेली की छोटी उंगली पर छाते की तरह उठा लिया, जैसे छतरी लगाते ना ऐसे उठा ली और गोकुल वासियों को उसकी छाया में आने के लिए कहा। तो सारे लोग जो है उस गोवर्धन पर्वत की छाया में आ गए और आ, सुदर्शन चक्र से कहा कि आप पर्वत के ऊपर बारिश को रोको, बारिश जो आ रही है अवरोध बन रही है उसको रोको। और शेषनाग को आदेश दिया कि आप गोवर्धन पर्वत के चारों तरफ जो है बाड़ बना दो, बाड़ बना दो, मेड़ बना दो, जिससे कि पानी इधर लोगों के पास के बीच ना आए, जनता के बीच ना आए। इस तरह से ये खेल शुरू हुआ। सात दिन तक भगवान कृष्ण गोवर्धन पर्वत को उठा के खड़े रहे। इंद्र ने अपनी सारी शक्ति लगा दी कि वो इनको परेशान करे बारिश से, लेकिन गांव वालों को कुछ नहीं हुआ। बड़े वो आनंद से गोवर्धन पर्वत के नीचे अपने कान्हा के साथ, भगवान कृष्ण के साथ रहे। सातवें दिन भगवान कृष्ण ने गोवर्धन पर्वत को नीचे रखा। श्री कृष्ण के इस चमत्कार को देखकर इंद्र चकित रह गए और इंद्रदेव ने आकर के भगवान श्री कृष्ण से क्षमा मांगी और उसी समय से ये त्यौहार हर साल दिवाली के अगले दिन मनाया जाने लगा, जिसे अन्नकूट उत्सव के नाम से भी जानते हैं लोग। इस दिन भगवान श्री कृष्ण को छप्पन प्रकार के भोग लगाए जाते हैं। तो आप भी गोवर्धन पर्वत का पूजन करिए, गोवर्धन पूजा करिए। इसका शुभ मुहूर्त क्या है, अपने परंपरा के हिसाब से करिए, जैसे आपके इलाके में परंपरा प्रचलित है उस हिसाब से कर सकते हैं। जो शुभ मुहूर्त है वो सुबह सात बजकर उनसठ मिनट यानी आठ बजे से मान लीजिए आठ बजे से दस बजकर पैंतालीस मिनट तक शुभ मुहूर्त है पूजा का। इस मुहूर्त में आपको पूजन करना है। पूजा की सरल विधि भी आपको बता देते हैं। वैसे जो आपके परिवार में, समाज में परंपरा प्रचलित है उस हिसाब से करिएगा, लेकिन एक सरल पूजा विधि हम आपको बताते हैं, इस तरीके से भी आप पूजा कर सकते हैं। सुबह स्नान करके पूजा की तैयारी कर लें। गाय के गोबर से प्रतीकात्मक रूप से गोवर्धन पर्वत बनाएं और पास में भगवान कृष्ण की मूर्ति अवश्य रखिए। गोबर से बनाए गए गोवर्धन पर्वत और भगवान कृष्ण का पूजन करिए। गोवर्धन पर्वत और भगवान श्री कृष्ण को जो आपने पकवान बनाए हैं, मिठाइयाँ बनाई हैं, उनका भोग लगाइए। भोग लगाने के बाद ब्राह्मणों को भोजन कराइए। ब्राह्मणों को भोजन कराने के बाद ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को प्रसाद बांटिए। इस तरीके से आप जो है गोवर्धन पर्वत का पूजन कर सकते हैं और आशीर्वाद भगवान कृष्ण का प्राप्त कर सकते हैं। अपनी आज के उपाय में हम आपको बताएंगे कि अपनी मनोकामना की पूर्ति के लिए आपको क्या उपाय करना चाहिए। तो देखिए, आपकी यदि कोई मनोकामना है उसकी पूर्ति करना चाहते हैं तो भगवान कृष्ण के शरण में जाइए, भगवान कृष्ण के मंदिर में बांसुरी अर्पित करिए और उन्हें माखन मिश्री का भोग लगा करके अपनी मनोकामना का निवेदन करिए भगवान कृष्ण से। भगवान कृष्ण आपकी मनोकामना सुनेंगे और आपको आशीर्वाद देंगे। भगवान कृष्ण के आशीर्वाद से आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। बंसी वाले जिसकी चाहे उसकी इच्छा पूर्ण कर सकते हैं। बस हमें अपने भाव का समर्पण उनके श्री चरणों में करना चाहिए। तो आप सबको गोवर्धन पूजा की बहुत बहुत शुभकामनाएं। आपका दिन शुभ हो। नमस्कार।